हेलो स्टूडेंट्स, मैं ऋतुराज सिंह चारण एक बार फिर से आपका स्वागत करता हूं Krishna Academy Ajmer के YouTube channel पे। स्टूडेंट्स, हम जो थ्योरी पढ़ने जा रहे हैं आज की क्लास में वो है आपके एरिक ऐरिक्सन का मनोसामाजिक विकास का सिद्धांत, जिसकी चार अवस्थाएं हम पिछले वीडियो में पढ़ चुके हैं और बाकी चार अवस्थाएं जो है आज के इस वीडियो में है। और इसके साथ साथ ही हम इससे रिलेटेड जो ऑब्जेक्टिव टाइप के जो क्वेश्चन जो हैं वो भी मैं आपके लिए लेके आया हूं, ताकि आपका एक पूरा ओवरव्यू, एक पूरा ऑब्जेक्टिव अप्रोच आपकी डेवलप हो जाए students. Okay, now let's we should start. पहचान बनाम भ्रांति। अब देखिएगा ये है क्या, इसको हम एक स्लाइड के माध्यम से देखते हैं। अवस्था का नाम क्या है? पहचान। पहचान को हम बोलते हैं आइडेंटिटी। मैंने थ्योरी के स्टार्टिंग में इसको एक्सप्लेन किया था। पहचान का यहाँ पर मतलब क्या होता है? आइडेंटिटी, ठीक है। आइडेंटिटी बनाम भूमिका भ्रांति, ठीक है ना। तो ये जो अवस्था होती है ये होती है स्टूडेंट्स आपके 12 से लेकर 19 वर्ष तक की अवस्था होती है, ठीक है ना। तो इस अवस्था में बच्चा एडोलोसेंट होता है, किशोर होता है और अपनी पहचान बनाना चाहता है, अपनी आइडेंटिफाई वो फाउंड फाइंड आउट करना चाहता है कि वास्तव में मैं अभी किस सिचुएशन में हूँ, मैं क्या करने जा रहा हूँ, मैं क्या कर रहा हूँ, मुझे किस डायरेक्शन में जाना चाहिए, ठीक है ना। तो इसके लिए बच्चा क्या करता है, विभिन्न प्रकार के पाथ, विभिन्न प्रकार के रास्ते बच्चा वहां पर चुनता है। जैसे बच्चे का वहां पर वो स्पोर्ट्स में भी इंटरेस्ट है, बच्चे को म्यूजिक या डांस में भी इंटरेस्ट है, बच्चा साथ साथ पढ़ाई भी कर रहा है, तो बच्चे के सामने बहुत सारे वेरियस पाथ हैं, ठीक है ना। तो वो बच्चे के लिए रोल प्लेइंग का कार्य करती है, भूमिका निर्वहन का कार्य करती है कि मुझे इनमें से किसी एक फील्ड को चुन के क्या करना है, इसी को ही अपना पर्टिकुलर जो है वो करियर बनाने के लिए मुझे चुनना, ताकि मेरी पहचान बन पाए, मेरी आइडेंटिटी वहां पर हो पाए। देखिएगा क्या लिखा हुआ है, पहचान बनाम भूमिका में आपको लैंग्वेज क्या मिल सकती है कि वह कौन है, वह क्या कर सकता है, वह समाज में अपनी अलग पहचान कैसे बनाए। तो समाज के अंदर उस बच्चे की अलग पहचान हो, इसके लिए वो ज़्यादा से ज़्यादा क्या करता है, अपनी रोल प्लेइंग करता है, भूमिका निर्वहन वहां पर करता है, जिसको हमने नाम क्या दे दिया, आइडेंटिटी बनाम रोल प्लेइंग या पहचान बनाम भूमिका भ्रांति की अवस्था। मैं आपको ये लिखा हुआ एज it is आपको बताता हूं, आप उसका स्क्रीनशॉट ले लेना, ये समझने के लिए था स्टूडेंट्स। देखिएगा, ये लो, ये जो चीज़ें हमने बोली थी वो सारी की सारी इसमें लिखी हुई आ गई। देखो अवस्था का नाम क्या है, पहचान बनाम भ्रांति थी, भ्रांति आइडेंटिटी वर्सेस कंफ्यूजन। उम्र क्या है, 12 से 19 वर्ष।
बच्चा भविष्य का रास्ता यहां पर क्या करता है, निश्चित करता है कि उसका फ्यूचर क्या है, जिसके माध्यम से वो अपनी पहचान बना सके, समाज में एक अलग पहचान वो वहां पर बना सके। तो बच्चा भविष्य का रास्ता यहां पर निश्चित करने की सोचता है कि वह जिंदगी में क्या करने जा रहा है, जिससे कि वो अपनी पहचान बना सके। और इसके लिए बच्चा क्या करेगा, विभिन्न रास्तों से गुजरता है, यानी उसके सामने मल्टी डायमेंशनल वेज आते हैं, बहुत सारे उस रास्ते उसके सामने आते हैं, जिनमें से किसी एक का वो क्या करता है, चूज करता है और उसके माध्यम से अपनी पहचान बनाता है। वो विभिन्न रास्ते क्या हो सकते हैं, शिक्षा हो सकती है कि बच्चा पढ़ने में बहुत अच्छा तो उसी में ही बहुत ज़्यादा ध्यान देवे, या स्पोर्ट्स के थ्रू भी जो है आप अपनी पहचान बना सकते हो। जैसे कि सचिन तेंदुलकर जो है पढ़ने में अच्छे नहीं थे, वो अपनी लाइफ में ग्रेजुएशन भी कंप्लीट नहीं कर पाए थे, लेकिन उनको गॉड ऑफ क्रिकेट कहा जाता है, ठीक है ना। तो पहचान आप किसी भी वे में बना सकते हो। तो वो विभिन्न वे क्या हो सकते हैं, शिक्षा, स्पोर्ट्स, डांस, म्यूजिक एटसेट्रा। और इस अवस्था का जो विशेष गुण है ये आप अच्छे से याद रखना, डेफिनेटली यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आएगा। और विशेष गुण क्या कहलाता है यहाँ पर, कर्तव्य परायणता, जिसको हम इंग्लिश में बोलते हैं फिडेलिटी, कि बच्चा जो है अपने कर्तव्य के प्रति यहाँ पर क्या रहता है, उन्मुख रहता है। तो इसका विशेष गुण क्या कहलाएगा स्टूडेंट्स, यहाँ पर फिडेलिटी कहलाएगा। अच्छे से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ओके स्टूडेंट्स, अब हम लेते हैं अगली अवस्था जिसका नाम है घनिष्ठता बनाम अलगाव। अगली अवस्था का नाम क्या स्टूडेंट्स, घनिष्ठता इंटीमेसी बनाम अलगाव यानी आइसोलेशन। तो इस अवस्था में जो है विशेष गुण जो होता है वो होता है प्यार, ठीक है ना। तो यहां पर व्यक्ति क्या करता है, लोगों के साथ उसकी रिलेटेडनेस, उसकी संबंधता कैसी है, वो अपने संबंधों को बहुत ज्यादा क्या बनाता है, घनिष्ठ वहां पर बनाता है। वो शादी इस उम्र में करना चाहता है, अपना घर परिवार यहाँ पर बसाना चाहता है, जिसको हम नाम क्या देते हैं, इंटीमेसी। और यदि यहाँ पर कोई कमी रह जाती है, ठीक है ना, यदि वो उसकी घनिष्ठता लोगों के साथ अच्छी नहीं रह पाती, वो अपना प्यार नहीं ढूंढ पाता, वो शादी वगैरह नहीं कर पाता, अपना घर नहीं बसा पाता, तो वो सिचुएशन उसके लिए किसकी होती है स्टूडेंट्स, अलगाव वाली होती है, ठीक है ना। कैसे मैं आपको एक एग्जाम्पल बता देता हूं। जैसे होता है ना, देखो इस ये जो घनिष्ठता बनाम अलगाव की उम्र क्या दे रखी है, 20 से 30 वर्ष, और या आपको ये कितनी मिल सकती है, 20 से 35 वर्ष भी मिल सकती है। ज़्यादा सही आंसर इसमें क्या जाता है, 20 से 35 वर्ष। बाकी दोनों में से कोई भी आपको मिल जाए, मेनली क्या याद रखना, 20 से 35 वर्ष आपको याद रखना है, ठीक है ना। या फिर आपको ऐसा मिलेगा 20 से 30 या 35 वर्ष। देखो इस अवस्था में क्या होता है, बच्चा किसी विपरीत लिंग के प्रति अच्छे से अट्रैक्ट होता है, उसको किसी से प्यार होता है जिसके साथ वो अपनी लाइफ गुजारना चाहता है, यानी बच्चे का रिलेशन यहाँ पर कैसा है, घनिष्ठ है, ठीक है ना। अब मैं आपको इसको एक स्लाइड के माध्यम से बताता हूं, देखिएगा।
ये देखिएगा आप इसके माध्यम से समझिए। अवस्था का नाम क्या दे रखा, घनिष्ठता बनाम अलगाव, ठीक है ना। लंबी अवधि के गहरे संबंध यहाँ पर व्यक्ति बनाना चाहता है, लंबी अवधि के, यानी वो रिलेशन लाइफ लॉन्ग चलेंगे। यहाँ पर बच-, यहाँ पर क्या करना चाहता है व्यक्ति, अपना घर बसाना चाहता है, शादी करना वो चाहता है। देखो ये यहाँ पर एक कपल बताया हुआ है, ठीक है ना, मेरा बाबू मेरा सोना, है ना। पूछते ना आजकल की जनरेशन की तो यही प्रॉब्लम है, पहला फोन ये होता मेरे बाबू ने खाना खाया क्या, मेरे सोना ने खाना खाया क्या। तो बाबू सोना ने वास्तव में यहाँ पर इसको प्योर बहुत अच्छा प्यार लगाव स्नेह यहाँ पर मिला, इसलिए इन्होंने क्या कर लिया, यहाँ पर शादी कर ली, अपना घर बसा लिया, जिसको हमने नाम क्या दिया, घनिष्ठता या इंटीमेसी, ठीक है। अगली सिचुएशन क्या, अलगाव, यानी आप किसी को बहुत पसंद करते थे लेकिन उन्होंने कोई दूसरा ही उद्दीपक वहां पर ढूंढ लिया। आप अपने बाबू को, बाबू सोना को खाना खाने के लिए पूछ रहे हो और बाबू सोना किसी और के साथ ही बर्गर पिज्जा खा रहा है। ये सिचुएशन जब आपको पता चलती है तो आप बहुत ज़्यादा डिप्रेशन में, तनाव में आ जाते हो और आपके जो रिश्ते हैं वो घनिष्ठ नहीं होकर आपकी सिचुएशन कैसी हो जाती है, अलगाव वाली हो जाती है। आप बहुत अकेला फील करते हो, जिसको हम क्या बोलते हैं, आइसोलेशन बोलते हैं। तो ये देखो ये वाली सिचुएशन, बाबू सोना ने क्या किया, दूसरा उद्दीपक ढूंढ लिया। अब ये बेचारा यहाँ पर क्या कर रहा है, अकेले पड़ा सड़ रहा है। बाबू सोना की हालत यहाँ पर क्या हो गई है, खराब हो गई है, जिसको हमने नाम क्या दिया, अलगाव। आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो इस अवस्था का विशेष गुण आपके क्या हो जाएगा, लव या प्यार। अब हम वापस चलते हैं उस स्लाइड पे, क्योंकि आपने स्क्रीनशॉट लिया नहीं था इसका। ओके स्टूडेंट्स, ये लो, घनिष्ठता बनाम अलगाव। देखो क्या लिखा हुआ है, व्यक्ति दूसरों के साथ क्या करता है, धनात्मक संबंध बनाता है, जिसे हम क्या कहते हैं, घनिष्ठता। तो जो धनात्मक संबंध होंगे वो क्या होगी, घनिष्ठता होगी। और यदि वहां पर चीट हो गया, धोखा, फ्रॉड हो गया, तो ऋणात्मक संबंध क्या कहलाएगा, अलगाव कहलाएगा। और इस अवस्था का विशेष गुण क्या होता है स्टूडेंट्स, प्यार। अच्छे से समझाया मैंने आपको लाइव एग्जाम्पल के माध्यम से, बाबू सोना की याद मैंने आपको दिलाई है, स्क्रीनशॉट ले लो आप। ओके स्टूडेंट्स, अब हम बढ़ते हैं अगली अवस्था की ओर, सातवीं अवस्था जिसका नाम है जनरेटिविटी वर्सेस स्टैग्नेशन। जनरेटिविटी को हम कहते हैं उत्पादकता और स्टैग्नेशन को हम कहते हैं स्थिरता, ठीक है ना। और इसकी उम्र होती है स्टूडेंट्स 35 से लेकर 60 वर्ष। तो यहां पर व्यक्ति क्या करना चाहेगा, समाज के अंदर एक अपनी अलग ही जो है वो एक छवि बनाएगा, वो समाज के लोगों की क्या करना चाहेगा, हेल्प करना चाहेगा, यानी जो दूसरों की, दूसरों के बारे में अच्छा सोचने की या दूसरों, दूसरी पीढ़ी के लोगों का कल्याण करने की या समाज के लोगों का कल्याण करने की जो बात है वो किसमें की जाएगी, जनरेटिविटी में, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, उत्पादकता। यानी व्यक्ति यहाँ पर चाहता कि वो बहुत ज़्यादा मेहनत करके अपने आप को स्टेबल वो बना ले, इतना अच्छा खासा नाम वो सोसाइटी में कमा लेवे, इतना अच्छा अर्न कर लेवे, ताकि वो उसकी अगली पीढ़ियाँ आराम से अपना जीवन जी सके। वो कहते हैं ना कि पीढ़ियों का घर कर लेने वाली जो बात है वो यहाँ पर आती है जनरेटिविटी, जिसको हम क्या कहते हैं, उत्पादकता, ठीक है ना। व्यक्ति क्या करता है इसी एज में तो कमाई करके पैसा इकट्ठा करता है, घर बनाता है, अपनी औलाद को अच्छी एजुकेशन यहाँ पर देता है। इसीलिए इस अवस्था को हमने नाम क्या दिया, देखो यहाँ पर व्यक्ति क्या करेगा, नाम कमाने की बात करेगा, या व्यक्ति क्या हासिल कर लेगा, प्रसिद्धि हासिल करेगा। इसी को हमने क्या कहा, प्रोडक्टिविटी या उत्पादकता कहा, उत्पादकता, ठीक है ना। ये थोड़ा नाम लिखना भूल गया था। अब देखो उत्पादकता का मतलब क्या, समाज के लिए कुछ करना, कि आप सोसाइटी के लिए क्या कर रहे हो। आपने देखा होगा जो बहुत ज़्यादा जब व्यक्ति सक्षम हो जाता है तो सोसाइटी के लिए वो कुछ करना चाहता है, जैसे कि आस पड़ोस में कोई मंदिर वगैरह बना है, कोई ट्रस्ट है, तो वहाँ पर वो अनुदान देता रहता है, सोसाइटी के लोगों की हेल्प वहाँ पर वो करता रहता है, ठीक है ना। तो जैसे कि अभी देख ही लो आप, कोरोना का टाइम पीरियड चल रहा है, तो जितने भी जो सक्षम लोग हैं जिन्होंने अपनी जनरेटिविटी को अच्छे से यूज़ किया, वो क्या कर रहे हैं, भामाशाह बन के उभर के आ रहे हैं, लोगों की वहाँ पर क्या कर रहे हैं, हेल्प कर रहे हैं। अगला नाम देखिएगा, अगली पीढ़ी के लोगों का कल्याण करना। ये सीधा सीधा आपको लैंग्वेज के रूप में पूछा जा सकता है कि अगली पीढ़ी के लोगों का कल्याण करना या समाज के कल्याण करने का संबंध किससे होता है, जननात्मकता या जनरेटिविटी से। और यदि कई बार ऐसा होता है कि इस अवस्था में व्यक्ति जो है, मान लो उसने कि यार बहुत कमा लिया, अब मैं आगे कुछ भी नहीं करूंगा, तो उसमें वो कौन सी भावना आ जाती है, स्थिरता की भावना आ जाती है, स्टेगनेशन की भावना यहाँ पर आ जाती है। तो इस अवस्था का जो विशेष गुण होता है वो क्या होता है, केयर, या इसको हम क्या कहते हैं, देखभाल। क्योंकि केयर या देखभाल से आप क्या कर पा रहे हो, अगली पीढ़ी के लोगों का क्या कर पा रहे हो, आप कल्याण कर पा रहे हो। अच्छे से एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ओके स्टूडेंट्स, अब हम इस थ्योरी की सबसे लास्ट अवस्था लेने जा रहे हैं जिसका नाम है संपूर्णता बनाम निराशा की अवस्था। क्या नाम है? संपूर्णता बनाम निराशा की अवस्था, या इसी को ही हम कहते हैं अहम बनाम निराशा की अवस्था। और इसका इंग्लिश टर्म है इंटीग्रिटी वर्सेस डिस्पेयर। इंग्लिश नाम क्या है? Integrity versus despair. और ये अवस्था आपके कब प्रारंभ होती है? 60 वर्ष के पश्चात, ठीक है ना। तो इस अवस्था में व्यक्ति क्या करता है, इस व्यक्ति का जो विशेष गुण पाया जाता है वो होता है विजडम। मैं आपको बता देता हूं, देखो इस अवस्था का विशेष गुण क्या होता है, विजडम, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, बुद्धिमत्ता कहते हैं। आप हिंदी नाम लिख लेना, विजडम मतलब बुद्धिमत्ता। इस अवस्था में व्यक्ति सोचता है कि उसने लाइफ के अंदर क्या किया, क्या उसने जो कुछ भी डिसीजन लिए थे वो सही थे, क्या वास्तव में उसने इतना अच्छे से किया कि वो अपनी औलाद को अच्छे से एजुकेशन दे पाया, वो सबका अच्छे से ख्याल रख पाया, ठीक है ना। तो ये जो अवस्था है ये व्यक्ति के अंदर क्या करेगी, उसको संपूर्णता का फील करवाएगी कि मैंने लाइफ में बहुत अच्छा किया, औलाद को अच्छी एजुकेशन दी, अच्छा घर परिवार बनाया, समाज के लोगों के साथ भी मैंने अच्छे से व्यवहार किया, ठीक है ना। और यदि यहाँ पर व्यक्ति ये सोचता है कि यार मैं तो मेरी लाइफ में कुछ कर ही नहीं पाया, ना औलाद को अच्छी एजुकेशन दे पाया, ठीक है, ना कोई अच्छा घर बना के दे पाया, ना महंगी स्कूल में बच्चे को पढ़ा पाया। तो वो वाली अवस्था जो है उसके अंदर किसका संचार करेगी, डिस्पेयर या निराशा का संचार करेगी। तो देख लो एज it is language क्या हो सकती है, यह सोचना कि पूरी जिंदगी मैंने क्या किया, इसका संबंध किससे होता, संपूर्णता बनाम निराशा। तो ये सोचना कि संपूर्ण जिंदगी मैंने क्या किया, यदि आपने कुछ अच्छा किया सारा, आपको अच्छी अच्छी फीलिंग आ रही है तो वो आपको संपूर्णता का बोध कराएगी। और यदि आप ये सोचे यार मैंने तो मेरी जिंदगी में कुछ भी नहीं किया, तो वो आपको डिस्पेयर या निराशा या निराशा का भाव यहाँ पर जगा पाएगा। तो इस अवस्था का विशेष गुण क्या है स्टूडेंट्स, विजडम। अच्छे से आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो। ओके स्टूडेंट्स, अब मैं आपको बता रहा हूं, देखो कई बार यहां से भी हो सकता है इस बार क्वेश्चन पूछ ले कि ये जो हमने ऐरिक्सन की थ्योरी पढ़ी है इसका एजुकेशनल इंप्लीकेशन क्या है, इसका शिक्षा में यूज क्या है या शैक्षिक आशय इसका क्या है। तो दो पॉइंट यहां पर आपको बहुत अच्छे से ध्यान रखना है। पहली बात तो ऐरिक्सन की थ्योरी ये कहती है कि जो बच्चे हैं उनको पहल करने के लिए आपको क्या करना चाहिए, प्रमोट करना चाहिए कि बच्चे किसी चीज़ की क्या करें, पहल करे, यानी वो वातावरण के साथ ज़्यादा से ज़्यादा क्या कर पाएगा, एक्सप्लोर कर पाएगा, खोज प्रवृत्ति वहाँ पर उसकी जिज्ञासा वहाँ पर जागृत होगी, बच्चा क्रिएटिव वहाँ पर बन पाएगा। तो पहला पॉइंट क्या आ गया कि छोटे बच्चों को पहल करने के लिए क्या करना चाहिए, बढ़ावा देना चाहिए या उनको प्रोत्साहित करना चाहिए। और दूसरी बात जो है यहाँ पर की गई है कि प्राथमिक स्कूल के जो बच्चे हैं उनमें परिश्रम के भाव को क्या करना चाहिए, विकसित करना चाहिए। देखो प्राइमरी सेक्शन के जो बच्चे होते हैं, आपने देखा होगा कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जिनको पढ़ने का कहने की जरूरत ही नहीं होती, वो अपने आप अपना होमवर्क या एग्जाम से रिलेटेड चीज़ें वो खुद पढ़ता रहता है। लेकिन ऐसी सिचुएशन बहुत कम बच्चों में पाई जाती है। इसलिए बच्चे को आपको क्या करना है, मतलब उसको ज़्यादा से ज़्यादा वो बच्चा मेहनत करे, परिश्रम करे, उसके लिए आपको क्या करना है, प्रोत्साहित करना है। तो एक में तो पहल करने को बढ़ावा देने की बात की रही है और दूसरा बच्चे ज़्यादा से ज़्यादा परिश्रम कर सके इसके लिए आपको क्या करना चाहिए, प्रोत्साहित यहाँ पर करना चाहिए। दोनों ही महत्वपूर्ण पॉइंट है, एक बार आप इसका स्क्रीनशॉट ले लो स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, अब मैं आपको एक स्लाइड के माध्यम से, एक ट्रिक के माध्यम से बता रहा हूं। मैंने आपको बताया था, हम थ्योरी कंप्लीट पढ़ चुके हैं, एक फैक्ट आपको बता रहा हूं जिससे आपको ये अवस्थाएं याद हो जाए। मैंने आपको बताया था कि जो स्टार्टिंग की पांच अवस्थाएं हैं वो आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण हैं। कई लोगों को ये नाम रटने की कोशिश करते रहते हैं, तो रटोगे आप भूल जाओगे थोड़े समय बाद, इसलिए मैं आपको एक ट्रिक के माध्यम से बताता हूं। आपको जो स्टार्टिंग की पांच अवस्थाएं याद करनी है तो उसको आपको कैसे याद करना है, ट्रक, ऑटो इन इंडस्ट्री, के भाई जो ट्रक है और जो ऑटो है वो किसके अंदर आए हैं, इन इंडस्ट्री यानी इंडस्ट्री के अंदर उन्होंने प्रवेश किया है। तो ऑटो वाले को वहां पर क्या बतानी पड़ेगी, अपनी आइडेंटिटी बतानी पड़ेगी, अपनी पहचान वहां पर बतानी पड़ेगी। तो इससे आपको पांच अवस्थाएं एक साथ याद हो जाएगी। पहला नाम मैंने आपको क्या बताया, देखो ट्रक, ऑटो, इन यानी अंदर, किसके, इंडस्ट्री यानी उद्योग के अंदर, ठीक है। और जब ऑटो और ट्रक वाले इंडस्ट्री के अंदर प्रवेश करेंगे तो अगली पांचवी अवस्था क्या आ जाएगी, उनको वहां पर क्या बतानी पड़ेगी, अपनी आइडेंटिटी बतानी पड़ेगी, अपनी पहचान वहां पर बताना पड़ेगा। तो इनसे आपको कैसे अवस्थाएं याद हो जाएगी, देखो ट्रक से आपको क्या याद आ जाएगा, ट्रस्ट, उल्टा क्या हो जाएगा, मिसट्रस्ट। ऑटो से आपको क्या याद आ जाएगा, ऑटोनॉमी, और इसका उल्टा क्या है वो तो आपको पता ही है, डाउट। एक याद है तो दूसरा अपने आप को याद आ जाएगा कि स्वायत्तता बनाम डाउट। ऑटो से ऑटोनॉमी वर्सेस डाउट, ट्रक से ट्रस्ट वर्सेस मिसट्रस्ट। तीसरा इन, इन का मतलब क्या हो गया, इनिशिएटिव, और वर्सेस क्या हो जाएगा, गिल्ट। इन यानी इनिशिएटिव वर्सेस क्या हो जाएगा, गिल्ट। इन कहां पर, इंडस्ट्री पे, तो अगली अवस्था का नाम क्या आ जाएगा, इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियरिटी, परिश्रम बनाम हीनता की अवस्था। और उसके बाद में इंडस्ट्री में प्रवेश करते टाइम आपने क्या दिखाई, अपने आइडेंटिटी जो है आपने अपनी बताई, तो अगली अवस्था क्या आ जाएगा, आइडेंटिटी वर्सेस आपके क्या आ जाएगा, रोल प्लेइंग आ जाएगा, जिसको हम हिंदी में क्या बोलते हैं, भूमिका निर्वहन, ठीक है ना। तो देखो ट्रक ऑटो इन इंडस्ट्री, मैं यहां पर लिख देता हूं ट्रिक, आप अच्छे से याद कर लेना ताकि पांच अवस्थाओं से क्वेश्चन बनते हैं, पांचों आपको एक साथ याद हो जाएगी। देखो मैं यहां पर क्या लिख रहा हूं स्टूडेंट्स, ट्रक ऑटो इन इंडस्ट्री, और इंडस्ट्री में जाओगे तो आपको क्या बतानी पड़ेगी, अपनी आइडेंटिटी बतानी पड़ेगी, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो इसका एक बार आप अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो ताकि आपको रटना नहीं पड़े। ओके स्टूडेंट्स, तो याद हो गया होगा आपको दो तीन बार बोलने से ही। अब मैं आपको एक बार लास्ट स्लाइड एक बार फिर से आपको रिवाइज करवा देता हूं जो कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताई थी, क्योंकि अब हम एक एक अवस्था को डिटेल में पढ़ चुके हैं। देखो पहली अवस्था का नाम क्या आ गया, ट्रस्ट मिसट्रस्ट, ठीक है। ये क्या है, साइकोलॉजिकल क्राइसिस है, मनोसामाजिक चुनौती है, और ये पहली अवस्था का नाम हो गया। इस अवस्था का विशेष गुण क्या हो गया, होप या आशा, ठीक है। अगली अवस्था स्वायत्तता बनाम लज्जा की जो अवस्था होती है, इस अवस्था का विशेष गुण क्या हो गया, will, will power या इच्छा शक्ति। एक एक मैंने आपको हिंदी में लिखा हुआ भी है, तो आपको पता चलना चाहिए ये अवस्थाओं के नाम है, ये इन अवस्थाओं की क्या है, एज ग्रुप है, और ये प्रत्येक अवस्था का क्या है, विशेष गुण है, उसकी स्ट्रेंथन शक्ति है या उसका क्या है, वर्चू है। तो ये तीन चीजें आपको यहाँ पर, ये नाम, ये एज और ये विशेष गुण, ये आपको अच्छे से याद होना चाहिए। ये याद नहीं करोगे तब भी चल जाएगा, फिर भी आप एक बार देख लो। देखो ट्रस्ट वर्सेज मिसट्रस्ट, जीरो से अठारह माह अवस्था कौन सी होगी, इन्फेंसी होगी, शैशवावस्था।
18 से 36 माह यानी तीन वर्ष वाले को हम क्या बोलेंगे? प्री चाइल्डहुड बोलेंगे, पूर्व बाल्यावस्था। अगली आ रही है आपके ये क्या होगी? प्ले एज होगी या प्री स्कूल एज होगी, तीन से छह वर्ष वाली। अगला आ रहा है आपके छह से बारह क्या हो जाएगा? स्कूल एज, या इसको हम लेटर चाइल्डहुड भी बोल सकते हैं। बहुत कॉमन नाम है, एक बार ये नाम भी आप जरूर देख लेना। बारह से बीस वर्ष का बच्चा क्या होगा? किशोर होगा, वयस्क होगा, एडोलोसेंट होगा। यहाँ पर बीस से पैंतीस वर्ष को हम क्या बोलेंगे? अर्ली एडल्टहुड, या इसको हम बोलेंगे पूर्व वयस्का अवस्था। तो यहाँ पर प्रौढ़ अवस्था हो जाती है और वो कैसी होती है? अर्ली एडल्टहुड। पैंतीस से साठ वाली क्या होती है? मिडल एडल्टहुड होती है। और साठ या उसके बाद वाली जो अवस्था है, या साठ साल से लेके आत्मा का परमात्मा से मिलन नहीं हो जाए, उस अवस्था को हम क्या बोलेंगे? Late adulthood. तो आप ये नाम याद रख लेना, ये अर्ली एडल्टहुड, मिड एडल्टहुड और लेट एडल्टहुड। और ये तो एडोलोसेंस, चाइल्डहुड, इन्फेंसी, ये तो आपको पता ही है। तो एक बार इस टेबल को भी आप देख लेना, अच्छे से अपनी कॉपी में बना लेना, स्क्रीनशॉट ले लो आप एक बार इसका भी। तो देखिएगा स्टूडेंट्स, क्वेश्चनों की श्रृंखला की यदि हम बात करें तो आप देखिएगा ये क्वेश्चन है, आप अच्छे से देखना। क्वेश्चन लिखा हुआ है, ऐरिक्सन के मनोसामाजिक विकास के किस चरण में प्रतियोगिता की भावना का विकास होता है? तो याद करो, जब मैंने आपको आठ अवस्थाएं बताई थी तो मैंने आपको बताया था कि प्रत्येक अवस्था के अंदर एक मनोसामाजिक चुनौती, एक क्राइसिस पाया जाता है जिसका एक विशेष गुण होता है। जैसे कि पहली अवस्था थी आपके विश्वास बनाम अविश्वास की अवस्था, तो उसका विशेष गुण क्या था? होप, आशा। तो इसी प्रकार आपसे ये क्वेश्चन पूछा गया है कि जो प्रतियोगिता की जो भावना है, ये गुण, ये विशेष गुण किस अवस्था का है या किस अवस्था के अंदर डेवलप होता है। तो देखते हैं स्टूडेंट्स इसके ऑप्शन क्या है, उसके अकॉर्डिंग आंसर करते हैं। देखो पहला ऑप्शन दे रखा है आपके विश्वास बनाम अविश्वास की अवस्था। तो देखो हमने पढ़ा था, ये तो इसका आंसर नहीं होगा क्योंकि इस अवस्था में जो विशेष गुण होता है स्टूडेंट्स वो क्या होता है? होप, जिसको हम क्या कहते हैं? आशा। अगला ऑप्शन देखिएगा, घनिष्ठता बनाम अलगाव, इंटीमेसी वर्सेज आइसोलेशन की अवस्था। ये भी नहीं होगा क्योंकि इस अवस्था का जो विशेष गुण होता है स्टूडेंट्स वो क्या होता है? लव, या उसको हम क्या कहते हैं? प्यार। अगला आपके जो आंसर आ रहा है स्टूडेंट्स देखिएगा, परिश्रम बनाम हीनता। क्या नाम आ रहा है? परिश्रम बनाम हीनता, इंडस्ट्री वर्सेज इंफीरियरिटी। तो यही इसका आंसर हो जाएगा। मैंने आपको एक टेबल भी बताई थी और प्रत्येक अवस्था के अंदर स्पेशली नोट डाल के रेड पेन से बताया था कि आपको प्रत्येक अवस्था का विशेष गुण अच्छे से याद होना चाहिए, जहां से एक क्वेश्चन आने की आपकी पूरी पूरी संभावना रहेगी स्टूडेंट्स। तो प्रतियोगिता की भावना का जो विकास होता है वो कौन सी अवस्था में होता है स्टूडेंट्स? परिश्रम बनाम हीनता की अवस्था में। और अगला आपके नाम आ रहा है स्वायत्तता बनाम अपराध बोध की अवस्था। क्या नाम है अवस्था का? स्वायत्तता बनाम अपराध बोध की अवस्था, जिसको हम क्या बोलते हैं, ऑटोनोमी वर्सेज गिल्ट हम बोलते हैं, ठीक है ना। तो ये वाली जो अवस्था होती है यहाँ पर बच्चा क्या करता है, फ्रीडम फील करता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, ऑप्शन सी। एक बार आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा, अच्छा क्वेश्चन है। ओके स्टूडेंट्स, क्वेश्चनों की श्रृंखला में हम अगली कड़ी की ओर बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा स्टूडेंट्स, एक नाम लिखा हुआ है, एक नव फ्रायडवादी जिनके द्वारा बाल विकास पर दिए गए विचारों का एक बड़ा प्रभाव था। यानी यहां पर जो क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है वो किसके बारे में पूछा जा रहा है, नियो फ्रायडिज्म, नव फ्रायडवादी के बारे में पूछा जा रहा है, ठीक है ना। तो जब मैंने आपको विकास, इस मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत की मैंने आपको आठों जो स्टेज एक्सप्लेन किया था, तब मैंने आपको बताया था कि फ्राइड जो हैं वो ऐसे साइकोलॉजिस्ट है जिनको नव, सॉरी एरिक्सन ऐसे साइकोलॉजिस्ट है जिनको नव फ्रायडवादी कहा जाता है। तो ये आपको डायरेक्टली यदि याद है तो सीधा सीधा आपका क्वेश्चन राइट हो जाएगा। फिर भी एक बार ऑप्शन की तरफ बढ़ते हैं। देखो पहला ऑप्शन दे रखा लेव वाइगोत्स्की, दूसरा आपके दे रखा जेरोम ब्रूनर और तीसरा आपके दे रखा जीन पियाजे। तो याद रखना स्टूडेंट्स, ये जो तीनों के तीनों ही आपके नाम हैं ये क्या है, आपके निर्मितवादी हैं। मैंने आपको पढ़ाया भी था इन तीनों का जो निर्मितवाद था। तो ये तीनों के तीनों ही क्या है स्टूडेंट्स, निर्मितवादी है, कंस्ट्रक्टिविस्ट है, और इसके साथ साथ ये क्या है आपके संज्ञानवादी भी है। तो इसके साथ साथ आपका एक क्वेश्चन और भी तैयार हो जाए, हो गया कि ये तीनों लोग निर्मितवादी होने के साथ साथ क्या है, संज्ञानवादी भी है। तो नव फ्राइडवादी का जो यहाँ पर आंसर हो जाएगा स्टूडेंट्स वो क्या हो जाएगा, एरिक एरिक्सन। और इसके साथ साथ मैं आपको एक चीज और बता दूं, हो सकता है आपको इससे अलग भी कोई ऑप्शन जो है नेक्स्ट एग्जाम में मिल जाए। ये तो एग्जाम में आया हुआ क्वेश्चन था, ठीक है। अब मान लो आपसे ये पूछ लिया जाए कि निम्न में से कौन कौन से नव फ्राइडवादी हैं, तो आपको पता होना चाहिए कि एरिक एरिक्सन के अलावा अन्य कौन कौन से साइकोलॉजिस्ट हैं जिनको नव फ्राइडवादी कहा जाता है। तो मैं इधर देखो यहां पर नोट डाल के लिख देता हूं, आप स्क्रीनशॉट लेके लास्ट में लिख लेना। मैंने यहां पर टाइटल क्या लिख दिया है, नव फ्रायडवादी, ठीक है। जस्ट ए सेकेंड। तो नव फ्रायडवादी कौन कौन है, एक नाम तो आपके आ ही गया और वो नाम क्या था स्टूडेंट्स, जो कि अपने क्वेश्चन का आंसर था, एरिक्सन। इसके अलावा आपको एक नाम और याद रखना है, कार्ल युंग। कई जगह कार्ल जुंग भी लिखा हुआ मिलता है, एक ही चीज है, ठीक है। इसके अलावा एक नाम और आता है यहां पर एडलर, और एक नाम आता है स्टूडेंट्स कैरेन हॉर्नी। तो ये मैंने आपको सारी डिटेल दे दी है ताकि क्वेश्चन को थोड़ा घुमा भी दे। मान लो ऐसा ऑप्शन दे दिया जाए कि निम्न में से कौन सा नव फ्रायडवादी नहीं है, ठीक है ना। क्वेश्चन तो कोई सा भी आ सकता है, आपके पूरी Psychology के छह की छह यूनिट आएगी आपके REET के एग्जाम में, तो आपको ये जब चारों नाम याद होंगे तब जाके आपका क्वेश्चन राइट होगा। एक बार फिर से रिवाइज करवा देता हूं, नव फ्रायडवादियों में कौन कौन से नाम आ रहे हैं, एरिक ऐरिक्सन, कार्ल युंग, एडलर और कैरेन हॉर्नी। एक बार आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, आगे बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन आप देखिएगा क्या है, ऐरिक्सन के मनोसामाजिक विकास का चरण बताएं। हो सकता है आपको थोड़ा सा लाइट दिखे तो मैं बोल भी रहा हूं, हालांकि साफ दिख रहा है फिर भी मैं साथ साथ बोल रहा हूं ताकि आपको प्रॉब्लम क्रिएट नहीं हो। ऐरिक्सन के मनोसामाजिक विकास का चरण बताएं जिसमें बच्चा देखभालकर्ताओं से स्वतंत्रता प्राप्त करता है। तो देखो यहां पर मेन कॉन्सेप्ट जो है वो किसकी बात आ रही है कि देखभाल के साथ साथ हम यहां पर बात किसकी कर रहे हैं कि बच्चा क्या प्राप्त करना चाह रहा है, स्वतंत्रता प्राप्त करना चाह रहा है। बच्चा क्या प्राप्त करना चाह रहा है, फ्रीडम प्राप्त करना चाह रहा है। तो क्वेश्चन बिना ऑप्शन देखे ही आपको डायरेक्टली आंसर मिल जाएगा। हमने पढ़ा था दूसरी अवस्था जिसका नाम था ऑटोनॉमी वर्सेस गिल्ट, स्वायत्तता बनाम अपराध बोध की अवस्था। मैंने बताया था इस अवस्था का बच्चा अपने आप को फ्रीडम फील करता है, स्वतंत्र फील करता है, वो चाहता है कि वो जो है चीजों को खुद ही करे, स्वायत्तता वहां पर वो फील करता है। मैंने आपको एग्जाम्पल भी बताया था कि मैं मेरी शर्ट खुद पहन लूंगा, मैं टॉयलेट करने खुद चला जाऊंगा, या मैं खुद नहा लूंगा, या फिर मैं मेरा खाना खुद खा लूंगा। तो यहां पर बच्चा क्या करता है, फ्रीडम फील करता है, यानी स्वतंत्रता या फ्रीडम की जो बात है स्टूडेंट्स, ये देखो विशेष गुण आप याद रखो, स्वतंत्रता या जो फ्रीडम की बात होती है वो कौन सी अवस्था में होती है, ऑटोनॉमी वर्सेज गिल्ट। ऑप्शन देख लेते हैं, ये देखो चौथा ऑप्शन दे रखा, स्वायत्तता बनाम शर्म या संदेह। क्या आंसर हो गया, स्वायत्तता बनाम शर्म या संदेह, या फिर इसी को ही हम इंग्लिश में क्या कह सकते हैं, ऑटोनॉमी वर्सेज डाउट और गिल्ट। ठीक है स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चन पहले अच्छे से समझो, आपसे किसके बारे में पूछना चाह रहा है कि देखभाल करता हूं से क्या प्राप्त करना चाह रहा है, स्वतंत्रता प्राप्त करना चाह रहा है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, स्वायत्तता बनाम शर्म या संदेह। इंग्लिश में भी मैंने लिखा हुआ देखो, Erikson's stage of psychological development in which a child gains independence. देखो यहां पर बात किसकी की जा रही है, इंडिपेंडेंस, स्वतंत्रता की, फ्रॉम केयर गिवर्स, जो आपकी देखभाल करने वाले हैं, किसके द्वारा, स्वतंत्रता किसके द्वारा फील करेगा, आपके केयर गिवर्स के द्वारा। तो आंसर क्या हो जाएगा, autonomy versus shame and doubt. एक बार स्क्रीनशॉट ले लो, मैंने सारा बोला भी है, आप ये क्वेश्चन उतार लेना, अच्छा क्वेश्चन है।
बहुत अच्छा क्वेश्चन है, सीधा सीधा विशेष गुण नहीं पूछ के एग्जाम्पल के रूप में पूछा हुआ, ऐसे क्वेश्चन आने की अच्छी खासी संभावना रहती है। स्क्रीनशॉट लीजिएगा एक बार। ओके स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन की श्रृंखला में हम लेते हैं अगला क्वेश्चन। देखिएगा क्वेश्चन क्या है, ऐरिक्सन की मनोसामाजिक अवधारणा के अनुसार, चार ऑप्शन दिए हुए हैं कि जो भाई कौन कौन सा मनोसामाजिक अवधारणा से रिलेटेड है, तो देखते हैं। पहला ऑप्शन दे रखा है, सक्षम माता पिता अपने बच्चों को विकास संबंधी संकट से बचाते हैं। तो बिल्कुल ये ऑप्शन तो राइट होगा ही, क्योंकि माता पिता के प्यार, स्नेह, केयर, देखभाल के द्वारा ही बच्चा क्या करता है, आगे जाके ग्रो करता है। तो ये ऑप्शन तो राइट होगा, बिल्कुल सामाजिक अवधारणा के अनुसार ही है ये। अगला देखो, अहंकार की भारी चिंता का सामना करने पर संकट आता है। अगला ऑप्शन क्या दे रखा है, क्राइसिस ऑक्यूर। क्राइसिस हमने पढ़ा था, प्रत्येक अवस्था के अंदर एक मनोसामाजिक स्थिति होती है जिसको क्राइसिस या संकट कहा जाता है। तो crisis occur when the ego faces overwhelming anxiety. तो अहंकार की भारी चिंता का सामना करने पर क्या आता है, संकट आता है। तो प्रत्येक अवस्था के अंदर एक संकट की बात हमने की थी, एक क्राइसिस की बात की थी, तो बिल्कुल ये भी इसी सिद्धांत की विशेषता है। अगला ऑप्शन देखिएगा, प्रारंभिक विकास संकट वाद की मानसिक स्वास्थ्य मुश्किलों का एक स्रोत है। थोड़ा सा लाइट दिख रहा है स्टूडेंट्स, don't be confuse, मैं आपको इंग्लिश टर्म के थ्रू बताता हूं। अर्ली डेवलपमेंट यानी विकास की जो प्रारंभिक अवस्था होती है, crisis is one source of later mental health difficulties. कि जो क्राइसिस की जो अवस्था होती है, क्राइसिस एक ऐसा स्रोत होता है जो कि बाद में जाकर क्या करता है, मानसिक स्वास्थ्य वाली डिफिकल्टी को क्या करता है, पैदा करता है। तो ये तो हमने पढ़ा ही था, प्रत्येक स्टेज की एक अलग अलग क्राइसिस है जिसके दो पॉइंट है, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। तो इसका आंसर हो जाएगा कि ये देखो चौथा ऑप्शन क्या दे रखा है, सभी विकास में क्या आते हैं, संकट आते हैं, ऑल डेवलपमेंट इन्वॉल्व्स क्राइसिस। तो ये बहुत अच्छा क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, आपको एक ही लाइन में समझ में आ गया होगा कि मनोसामाजिक विकास की जो आठ अवस्थाएं होती है, प्रत्येक अवस्था के अंदर एक मनोसामाजिक चुनौती, एक मनोसामाजिक क्राइसिस, एक मनोसामाजिक संकट आता है। अर्थात प्रत्येक अवस्था में क्या होगा, एक क्राइसिस होगा। तो ये जो चार ऑप्शन है इसमें सबसे ज्यादा जो सही आंसर है वो कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट्स, चौथा। ठीक है ना। तो आपको केवल इतना ही याद रखना है कि मनोसामाजिक अवधारणा जो है, ये जो सिद्धांत है इसकी मेन अवधारणा क्या कि प्रत्येक अवस्था में क्या आता है, एक मनोसामाजिक सिचुएशन आती है जिसको हम क्राइसिस या संकट कहते हैं। तो आंसर क्या हो जाएगा? सभी विकास में क्या आते हैं? संकट आते हैं, या इंग्लिश में हम इसको क्या कह देंगे? ऑल डेवलपमेंट इन्वॉल्व क्राइसिस, कि सभी विकास की अवस्थाओं में क्राइसिस को क्या किया जाता है? इन्वॉल्व किया जाता है। तो देखो ये चारों ऑप्शन आपको कंफ्यूज करने वाले थे, लेकिन परफेक्ट जो आंसर है, सबसे ज्यादा प्रायोरिटी जो हम इसमें देंगे वो कौन सा हो जाएगा स्टूडेंट्स, कि सभी विकास में क्या आते हैं? संकट आते हैं। तो सीधा सीधा मैं इधर आपके लिख देता हूं मैन कॉन्सेप्ट किसका? ऐरिक्सन की थ्योरी का। तो मैन कॉन्सेप्ट क्या है, मैं डायरेक्टली यहां पर लिख देता हूं। प्रत्येक अवस्था में, सॉरी, हाँ, प्रत्येक अवस्था में एक मनोसामाजिक चुनौती आती है। प्रत्येक अवस्था में एक मनोसामाजिक चुनौती आती है जिसे क्या कहा जाता है? क्राइसिस। जिसे क्या कहा जाता है? जस्ट ए सेकेंड, एक मनोसामाजिक चुनौती आती है जिसे क्या कहा जाता है स्टूडेंट्स? क्राइसिस या संकट कहा जाता है। तो ये मैंने एज इट इज लिख दिया, इसको आप नोट डाल के लिख लेना ताकि सीधा सीधा क्वेश्चन के फॉर्म में आपका तैयार हो जाएगा स्टूडेंट्स। एक बार आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट लेवें। ओके स्टूडेंट्स, तो क्वेश्चनों की अगली कड़ी में हम जो अगला क्वेश्चन लेने जा रहे हैं स्टूडेंट्स, देखिएगा क्वेश्चन क्या है। देखो ऐरिक्सन के अनुसार चरण चार में, तो सबसे पहली बात तो यह है कि यहां पर ऐरिक्सन की थ्योरी से रिलेटेड कौन से क्वेश्चन की बात की जा रही है, चौथे चरण की यहां पर बात की जा रही है। तो चौथे चरण की कौन-कौन सी विशेषताएं हैं उनको यहां पर हम पढ़ते हैं। तो पहली बात तो मैंने आपको एक ट्रिक के द्वारा याद करवाया था कि चौथी अवस्था होगी कौन कौन सी होगी। तो मैंने आपको बताया था truck, auto, in industry. Truck मतलब ट्रस्ट वर्सेज मिसट्रस्ट, ऑटो मतलब ऑटोनॉमी वर्सेज डाउट, इन मतलब क्या था आपके इंट्यूटिव वर्सेज कौन सा था, इंट्यूटिव वर्सेज जो भी था एक बार आप देख लेना, ये तीसरा था। और चौथा आपके क्या था, इंडस्ट्री वर्सेज इंफीरियरिटी, जिसको हम हिंदी में कहते हैं परिश्रम बनाम हीनता। क्या कहते हैं हम इसको? परिश्रम बनाम हीनता। तो देखो स्टूडेंट, चौथी अवस्था का नाम क्या आ जाएगा, मैं ऊपर लिख देता हूं। यहां पर हम कौन सी स्टेज की बात कर रहे हैं, इंडस्ट्री वर्सेज इंफीरियोरिटी।
ठीक है स्टूडेंट्स, और अब देखिएगा यहां पर पहला ऑप्शन क्या दे रखा, पिछले चरणों की तुलना में सहपाठी अधिक महत्वपूर्ण बन जाते हैं। तो मैंने आपको बताया था इस अवस्था में बच्चा जो है अपने पीयर ग्रुप के द्वारा, अपने जो साथी होते हैं, अपने जो क्लासमेट्स होते हैं उनके द्वारा क्या करता है, उनके साथ ज़्यादा रहता है, उनकी बातों को ज़्यादा मानता है। तो परिश्रम बनाम हीनता वाली ये जो आपकी अवस्था है, इंडस्ट्री वर्सेस इन्फीरियरिटी वाली अवस्था है, तो इसमें बच्चा जो है किसके माध्यम से सीखेगा, सहपाठियों का इसके ऊपर बहुत इन्फ्लुएंस रहेगा। बिल्कुल सही ऑप्शन है। अगला देखिएगा, माता पिता की तुलना में बच्चे विकास पर कम प्रभाव डालते हैं। क्या ऑप्शन लिखा, माता पिता पहले की तुलना में बच्चे के विकास पर कम प्रभाव डालते हैं। तो बिल्कुल देख लो, क्योंकि इस अवस्था में बच्चा क्या करता है, माता पिता अपने पेरेंट्स की बजाय अपने जो पीयर ग्रुप्स, अपने जो फ्रेंड सर्किल वाले जो लोग होते हैं उनकी बात को ज़्यादा सही मानता है। तो अपने आप ही माता पिता की बात का प्रभाव यहाँ पर क्या हो गया, कम हो गया, क्योंकि यहाँ पर ज़्यादा प्रभाव किसका होता है, अपने पीयर्स का, अपने सहपाठी का, अपने हम उम्र साथियों का या अपने फ्रेंड सर्किल का। दोनों एक जैसे ऑप्शन थे, थोड़ी सी लैंग्वेज घुमाई थी, लेकिन आपको अच्छे से याद होना चाहिए स्टूडेंट्स। अगला देखिएगा आप, शिक्षक बच्चे के विकास में एक बड़ी भूमिका अदा करते हैं। तो बिल्कुल शिक्षक जो है वो तो बच्चे के विकास में भूमिका अदा करेगा ही, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा उपरोक्त सभी, ऑल ऑफ द अबव. बहुत अच्छा ऑप्शन था, एक बार फिर से रिपीट करवा देता हूं, इंडस्ट्री वर्सेज इंफीरियरिटी, परिश्रम बनाम हीनता की जो अवस्था है स्टूडेंट, इसके अंदर बच्चा अपने पेरेंट्स की बजाय किसकी बात मानता है, अपने पीयर ग्रुप या फ्रेंड सर्किल की बात मानता है, और इसके अंदर साथ ही साथ टीचर्स की भी भूमिका महत्वपूर्ण होती है। एक बार इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। ओके स्टूडेंट्स, क्वेश्चनों की श्रृंखला में बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। देखिएगा अगला क्वेश्चन दे रखा है, मनोसामाजिक सिद्धांत निम्नलिखित में से किस पर बल देता है। भाई हम बात कर रहे हैं साइकोसोशल थ्योरी की, तो वो किस चीज़ को एम्फेसाइज करता है। ऑप्शन पे जाते हैं, एलिमिनेट राउंड से आप क्वेश्चन किया करो। तो देखो पहला ऑप्शन दे रखा उद्दीपन व प्रतिक्रिया, तो बिल्कुल इसकी हमने इस थ्योरी में कोई बात नहीं की थी, ठीक है। अगला आ रहा लिंगीय व प्रसुप्ति स्तर, फेलिक एंड लेटेंसी स्टेज, तो आपको पता हो तो इसकी बात कौन सी थ्योरी में होती है, साइकोसेक्सुअल थ्योरी में होती है, मनोलैंगिक सिद्धांत में होती है, जो कि किसका है, सिगमंड फ्राइड का है। उद्दीपक अनुक्रिया की बात जो होती है वो हम पढ़ते हैं पावलोव की थ्योरी में और थ्रोंडा की थ्योरी में पढ़ते हैं, तो बिल्कुल कोई लेना देना ही नहीं है। अगला आ रहा उद्यम के मुकाबले में हीनता स्तर, तो देख लो बिल्कुल यही इसका आंसर हो गया। हीनता का मतलब है यहाँ पर इंफीरियरिटी, और उद्यम का मतलब है यहाँ पर इंडस्ट्री, उद्योग, परिश्रम। आपको इंडस्ट्री में परिश्रम की जगह आपको उद्योग या उद्यम नाम भी मिल सकता है, इसीलिए मैं कहता हूं इंग्लिश टर्मिनोलॉजी आप याद रखें। देखो इंग्लिश में देखिए, psychosocial theory emphasizes on which of the following, और देखो यहां पर इंग्लिश टर्म दे रखी है इंडस्ट्री वर्सेज इंफीरियरिटी स्टेज, ठीक है ना स्टूडेंट्स। तो बेटर है आप इंग्लिश टर्म याद रखो। तो यहां पर आंसर क्या हो जाएगा, किस पर बल देता है, उद्यम के मुकाबले में हीनता स्तर। और चौथा ऑप्शन क्या, क्रिया प्रसूत अनुबंधन। तो ये आंसर राइट क्यों हो गया, क्योंकि बाकी जो तीनों ऑप्शन यहां पर दिए हुए हैं इसका मनोसामाजिक विकास के सिद्धांत से कोई लेना देना ही नहीं है। यानी आपको आठ में से कोई भी अवस्था का नाम यहां पर मिल सकता तो वो डायरेक्टली इसका क्या हो जाएगा, आंसर हो जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था ये, आपके नॉलेज को चेक करता कि वास्तव में अदर जो टॉपिक है उनसे कोरिलेट करके ऑप्शन मिल जाए तो उनको आप एलिमिनेट कैसे कर सकते हैं। स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, क्वेश्चनों की श्रृंखला में आगे बढ़ते हैं हम। तीन क्वेश्चन और बचे हैं, देखते हैं क्या है। अगला क्वेश्चन दे रखा अकॉर्डिंग टू ऐरिक्सन, इंग्लिश में है क्योंकि देखो हिंदी में क्वेश्चन कम मिले हैं इसलिए मैंने इंग्लिश से भी जो है स्लाइड के रूप में आपके लिए तैयार किए ताकि आपका क्वेश्चन एग्जाम के अंदर गलत नहीं हो। मैं आपको बाकायदा हिंदी में समझाऊंगा, ऐसा नहीं आप कमेंट में ऑप्शन डाल देवें सर प्लीज़ हिंदी, है ना, थोड़ा सा आप अपनी इंग्लिश इंप्रूव करो, साथ ही साथ मैं आपको हिंदी में भी समझाऊंगा। अकॉर्डिंग टू ऐरिक्सन, ऐरिक्सन के अनुसार what is the major conflict faced during adolescence, कि ऐरिक्सन के अनुसार एडोलोसेंस यानी किशोरावस्था के दौरान कौन सा कॉन्फ्लिक्ट जो है वो बच्चे को फेस करना पड़ता, कौन सी दुविधा बच्चे को फेस करनी पड़ती है, कौन सा क्राइसिस बच्चे को फे-, फेस करना पड़ता है। तो यहाँ पर बात हम कौन सी अवस्था की कर रहे हैं, एडोलोसेंस अवस्था की बात कर रहे हैं। तो किशोरावस्था एडोलोसेंस यानी 12 से 19 वर्ष की यहाँ पर बात स्टूडेंट्स की गई है। और इस अवस्था का मतलब क्या हो जाएगा, ये कौन सी अवस्था होगी, आपके चौथी अवस्था होगी जिसका नाम क्या, इंडस्ट्री वर्सेस इंफीरियोरिटी, परिश्रम बनाम हीनता की अवस्था। और कॉन्फ्लिक्ट वर्ड जो है वो किसकी जगह यूज किया गया है, क्राइसिस, संकट या मनोसामाजिक स्थिति के लिए वर्ड यूज किया गया है। तो देखिएगा चौथी अवस्था अपने कौन सी आती है, ये देखो, सॉरी हाँ ये रहा चौथी अवस्था, आ, वो नहीं है, सॉरी यहाँ पर चौथी अवस्था की बात नहीं कर रहे हैं। एडोलोसेंट की जो बात होगी वो कौन सी में होगी, identity versus role confusion. Confusion थोड़ा मेरे को भी कंफ्यूज हो गया था स्टूडेंट्स, वापस बता देता हूं बात किसकी कर रहा है, एडोलोसेंस का गुण किस अवस्था में पाया जाएगा। तो एडोलोसेंस जो किशोरावस्था की उम्र होती है वो होती है आपके 12 से 19 वर्ष, और वो चौथी अवस्था नहीं होकर कौन सी अवस्था है, पांचवी अवस्था है स्टूडेंट्स, जिसका नाम है आइडेंटिटी वर्सेस रोल कंफ्यूजन। यानी इस अवस्था में बच्चा क्या करता है, अपनी पहचान बनाना चाहता है, समाज के अंदर उसकी एक अलग पहचान हो, ऐसी भावना उसके अंदर आती है। तो सीधा आपके एडोलोसेंस से ही राइट हो रहा है। एडोलोसेंस यानी यहाँ पर हम किस अवस्था की बात कर रहे हैं, 12 से 19 वर्ष। और 12 से 19 वर्ष की बात हम कौन सी अवस्था में करते हैं, पांचवी अवस्था में, जिसका नाम क्या है student, identity versus role confusion. ठीक है, तो आपको अवस्थाएं तो याद है ही है 1 से लेके 8 तक। एक बार इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा। अच्छा, फिर भी आपके लिए मैं इसको और एक्सप्लेन कर देता हूं। देखो पहला क्या लिखा हुआ, autonomy versus shame and doubt. तो आपको पता है ये तो सेकंड वाली स्टेज है जिसकी उम्र कितनी होती है, 1 से 3 वर्ष। 1 से 3 वर्ष का कभी किशोर नहीं हो सकता। इंटीमेसी वर्सेज आइसोलेशन जो है इसकी उम्र क्या होती है, 20 से 35 वर्ष, ये भी एडोलेसेंट नहीं है। जनरेटिविटी वर्सेज स्टेगनेशन जो है ये आपके आता 35 से कौन सी वर्ष में आता है स्टूडेंट, 60 वर्ष में। तो सीधा सीधा आपको पता चल रहा है, यदि आपको अवस्थाओं के नाम और उनकी उम्र अच्छे से याद है तो बहुत इजीली आप कर लोगे। एडोलेसेंट की बात किसमें की जाती है, आइडेंटिटी वर्सेज रोल कंफ्यूजन, जिसको हम कहते हैं पहचान बनाम भूमिका द्वंद्व। अब आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लो। सॉरी। ओके स्टूडेंट्स, क्वेश्चनों की श्रृंखला में हम अगला क्वेश्चन लेते हैं। देखिएगा, थोड़ा समझिएगा, ये भी क्वेश्चन इंग्लिश में ही है। A 38 year old woman quits her high paying marketing job to focus on her children and become a school counselor. What stage would Erikson consider this to be? तो पहली बात तो यहाँ पर क्वेश्चन की लैंग्वेज आपसे क्या कहना चाह रही है वो समझिए कि एक 38 वर्ष की उम्र की जो महिला है उसने क्या कर दिया, अपनी जॉब को क्या कर दिया, क्विट कर दिया, अपनी जॉब को छोड़ दिया। किसके लिए? अटेंशन देने के लिए। जॉब कौन सी छोड़ी? मार्केटिंग की जॉब छोड़ी, ताकि वो क्या कर सके, अपने बच्चों पे अच्छे से ध्यान दे सके। देखो वापस बता रहा हूं, 38 साल की महिला जिसने अपना जॉब क्विट कर दिया, किसके लिए? For paying marketing job to focus on her children, ताकि वो अपने बच्चे पर क्या कर सके, फोकस कर सके, उनकी केयर कर सके, उनकी देखभाल कर सके। तो मैंने आपको बताया था स्टूडेंट्स, दूसरों के भविष्य की चिंता करना, अपने बच्चों के भविष्य की चिंता करना, ये वाली जो अवस्था थी उसका नाम क्या था, जनरेटिविटी वर्सेज स्टेगनेशन नाम था, जिसको हम हिंदी में क्या कहते हैं, हिंदी नाम एक बार आप देख लेना। जनरेटिविटी का मतलब था उत्पादकता और स्टेगनेशन का मतलब था स्थिरता। तो आपको यहां पर अच्छे से समझना है कि दूसरों की चिंता के कारण क्या कर रहे हैं, वो अपनी जॉब छोड़ रही है, किसके लिए, ताकि अपने बच्चों की अच्छे से केयर कर सके, उनकी देखभाल कर सके। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, जनरेटिविटी वर्सेज स्टेगनेशन, जो कि मनोसामाजिक विकास की कौन सी अवस्था है, सातवीं अवस्था है। हिंदी नाम में यहां पर लिख देता हूं, उत्पादकता बनाम स्थिरता की अवस्था। अच्छा क्वेश्चन था स्टूडेंट्स, मेनली आप क्वेश्चन की लैंग्वेज पढ़ा करो। देखो इसको आपको पूरा पढ़ने की बजाय यहां पर ध्यान देने की जरूरत है कि उन्होंने सिचुएशन से क्या कर लिया, क्विट कर लिया, अपनी जॉब से क्विट क्यों कर लिया, ताकि वो क्या कर सके, फोकस कर सके किसके ऊपर, अपने बच्चों के ऊपर, उनकी देखभाल कर सके, उनकी केयर परवाह कर सके, उनका भला या कल्याण कर सके, जिसकी बात कौन सी अवस्था में की जाती है, जनरेटिविटी वर्सेज स्टेगनेशन। स्क्रीनशॉट ले लो एक बार। ओके स्टूडेंट्स, अब हम आज की इस क्लास का लास्ट क्वेश्चन लेते हैं। देखिएगा, which of these is not one of the life stage virtues. Virtues का मतलब है यहां पर गुण के लो, या इसी को हम क्या कह सकते हैं, विशेष गुण भी कह सकते हैं। जैसा कि हमने पढ़ा था कि प्रत्येक मनोसामाजिक विकास की अवस्था का एक विशेष गुण था, जैसे hope, care, love, competency, fidelity, सारा मैंने आपको एक एक डिटेल में समझाया था, अलग से रेड मार्क, रेड पेन से मार्क करके भी दिखाया था। तो यहां पर आपको बताना कि कौन सा जो है एक अवस्था का लाइफ स्टेज का वर्चू नहीं है, किसी मनोसामाजिक विकास की जो अवस्था है उसका गुण नहीं है। ये क्वेश्चन आप कब कर पाओगे, जब आपको प्रत्येक अवस्था का नाम और उस अवस्था का कौन सा विशेष गुण है, तभी आप इस क्वेश्चन का आंसर दे पाओगे। बहुत अच्छा वाला क्वेश्चन है, तो आइए देखते हैं। पहला ऑप्शन दे रखा होप, तो बिल्कुल ये विशेष गुण था। होप का मतलब क्या है यहां पर, आशा। और ये कौन सी अवस्था की विशेषता थी, पहली ही अवस्था की विशेषता थी, जिसका नाम क्या था स्टूडेंट्स, परिश्रम बनाम हीनता, सॉरी ट्रस्ट वर्सेज मिसट्रस्ट, जिसको हम हिंदी में कहते हैं विश्वास बनाम अविश्वास की अवस्था। पहली अवस्था थी जिसका विशेष गुण क्या था, होप या आशा। अगला आपके नाम आ रहा लव या प्यार, ये आपके कौन सी अवस्था की विशेषता थी, तो याद करो हमने एक अवस्था पढ़ी थी जिसका नाम था इंटीमेसी वर्सेज आइसोलेशन, और हिंदी में हम इसको क्या बोलते हैं, घनिष्ठता बनाम अलगाव की अवस्था। और ये कौन सी अवस्था थी स्टूडेंट्स, 20 से 35 वर्ष की अवस्था थी, जो कि कौन से नंबर की अवस्था थी, छठे नंबर की। मैंने आपको बताया था एक टेबल के माध्यम से, ये बहुत अच्छे से पढ़ के जाना, सबसे ज्यादा संभावना इसी क्वेश्चन की रहेगी। अगला नाम आ रहा आपके ऑनेस्टी, तो इसका जो आंसर है वो क्या हो जाएगा, ऑनेस्टी। क्यों? क्योंकि ऑनेस्टी की जो बात है, ईमानदारी की जो बात है, वो मनोसामाजिक विकास की किसी भी अवस्था के अंतर्गत नहीं की थी, ये किसी भी अवस्था का विशेष गुण नहीं था। सबसे लास्ट ऑप्शन दे रखा विजडम या बुद्धिमत्ता, जो कि कौन सी अवस्था की विशेषता थी स्टूडेंट्स, आप याद रखो सबसे लास्ट वाली अवस्था जिसको हमने क्या कहा था, ईगो वर्सेज डिस्पेयर की अवस्था, या इसी को ही हमने हिंदी नाम क्या दिया था, अहम बनाम किसकी अवस्था? निराशा की अवस्था, जो कि कौन सी अवस्था थी? आठवीं अवस्था। तो क्वेश्चन राइट करने का तरीका कैसा होता है, मैंने आपको एलिमिनेट राउंड से यहाँ पर अच्छे से बताया है। एक बार आप इसका अच्छे से स्क्रीनशॉट ले लीजिएगा स्टूडेंट्स। ओके स्टूडेंट्स, तो आज की क्लास में हमने एरिक एरिक्सन के मनोसामाजिक विकास सिद्धांत को कंप्लीट किया। बदलते परिवेश में नई थ्योरी से क्वेश्चन ज़्यादा पूछे जाते हैं। पिछले एग्जामों को यदि हम कंपैरेटिवली देखें तो यहाँ से नंबर ऑफ क्वेश्चंस बहुत कम आए हुए हैं, तो इस बार संभावना बनेगी कि इस थ्योरी से आपको एक क्वेश्चन डेफिनेटली पूछा जा सकता है। स्टूडेंट्स, मैंने आपको बिल्कुल फोकस भी करवाया है कि मेन क्वेश्चन कहाँ से बनेगा, अवस्था का नाम क्या है, उसकी उम्र क्या और प्रत्येक अवस्था का जो एक विशेष गुण है वो कौन सा है, और एग्जाम्पल के रूप में क्या चीज़ें पूछी जा सकती है। तो मैंने बहुत सारे लाइव एग्जाम्पल आपके सामने प्रस्तुत किए थे। तो स्टूडेंट्स, इसको आप अच्छे से लर्न करना और चैनल को ज़्यादा से ज़्यादा सब्सक्राइब करें, शेयर करें। Okay students, thanks.